अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज का जो मेरा लेक्चर है that is related with polygons. अभी तक हमने थ्री साइडेड फिगर्स की बात कर ली थी। जो मेरा प्रीवियस लेक्चर था that is related to angle properties of triangles and parallel lines and quadrilaterals. अगर आपने नहीं देखा तो आप उसको ज़रूर देख लें, वो आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल रहेगा। तो अब हमारी जो नंबर ऑफ साइड्स हैं वो थ्री साइड्स यानी ट्रायंगल, फिर फोर साइड यानी कि क्वाड्रिलेटर से बढ़ गई हैं। सो, अगर नंबर ऑफ साइड्स इंक्रीज कर जाए, five side, six side, seven side and so on up to n side, तो उनको हम कहते हैं Polygons. ठीक है, अब हम बात करेंगे सम फार्मूलाज की जिनमें हम sum of all interior angles find कर सकते हैं। जैसे कि एक polygon मैंने आपके सामने कितने साइडेड फिगर है, one two three four five six, एक सिक्स साइडेड polygon है। इसकी हम sum of all angles find करने का फॉर्मूला फाइंड करेंगे कि सारे एंगल्स का सम क्या आएगा। ठीक है, जैसे ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम क्या होता है, वन एटी डिग्री, क्वाड्रिलेटर का थ्री सिक्सटी होता है। तो इसकी नंबर ऑफ साइड्स के अकॉर्डिंग इसका भी sum of interior angles find करेंगे, फिर एक इंटीरियर एंगल फाइंड करेंगे इनसाइड वाला। नेक्स्ट हम इसका एक्सटीरियर एंगल फाइंड करेंगे, एक्सटीरियर एंगल फाइंड करेंगे और फिर नंबर ऑफ डायगोनल्स के ये इसके कितने एक Polygons के कितने डायगोनल्स मिलते हैं उसके लिए जो फॉर्मूला है वो डिस्कस करेंगे। सो, हम इनके फॉर्मूलाज को बारी बारी डिस्कस भी कर लेते हैं। सबसे पहला फॉर्मूला है sum of all interior angles. Sum of interior angles का मतलब ये है कि जो इसके अंदर वाले एंगल्स हैं, if this is A, this is B, this is C, this is D and this is E। ठीक है, sum of all interior angles, इन सारे एंगल्स का सम किसके इक्वल होगा, वो क्या हो जाएगा, इसके लिए फॉर्मूला क्या होगा, n equals to n minus two into one eighty. So ये कितनी साइडेड फिगर है, n stands for number of side of a polygons. तो इसमें कितनी साइडेड फिगर्स हैं, ये मैंने जो एग्जांपल ली है one two three three four and five. So five sided figure, it is pentagon. So अगर हम इसमें इसका सम फाइंड करेंगे तो आ जाएगा n minus two into one eighty degree, three into one eighty degree. So इसका आंसर क्या आ जाएगा, three zero zero four two carry किया फाइव, फाइव फोर्टी। सो इन सारे एंगल्स का सम क्या आ जाएगा, फाइव फोर्टी।
सो, अब हमने अगर किसी एक एंगल को फाइंड करना हो, ये एक एंगल सिर्फ उसी सूरत में फाइंड होगा कि अगर हमारे पास एक रेगुलर शेप होगी, रेगुलर शेप या रेगुलर polygon होगी। ज़्यादातर जो क्वेश्चन आपके सिलेबस में है सेवन एट के सिलेबस में, उसमें रेगुलर पॉलीगॉन्स होती हैं। Regular polygons are the polygons which are having equal sides, यानी कि हर साइड की जो लेंथ है दूसरी साइड की लेंथ से इक्वल होती है, उसको हम रेगुलर polygon कहते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो भी आपका सम था उसको आप डिवाइडेड बाय एन कर देंगे। हमने सम क्या फाइंड कर लिया था इसमें, या इसी में आप सेम फॉर्मूले में वैल्यूज डालेंगे तो क्या आ जाएगा, five minus two equals to one eighty degree divided by number of sides कितनी है फाइव, तो ये आ जाएगा five forty divided by five. तो एक एंगल कितना निकल आएगा इसका, five forty divided by five. So इसका एक एंगल निकल आएगा वन ज़ीरो एट डिग्री का, ठीक है। सो हर इसका एंगल क्या हो जाएगा, one zero eight, one zero eight, one zero eight, one zero eight, one zero eight. अब आपने इसका एक्सटीरियर एंगल फाइंड करना है, तो आप सिंपली क्या करेंगे, फॉर्मूला क्या है, three sixty divided by five. तो एक एक्सटीरियर एंगल कैसे आ जाएगा इसका, three sixty divided by five, so that will be seventy two. वैसे भी जो एक्सटीरियर एंगल होता है और इंटीरियर एंगल होता है ये एक दूसरे की स्ट्रेट लाइन पे होते हैं। इन दोनों का जो सम है, ये एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर इसको कैपिटल ई से कर लेते हैं, इन दोनों का सम हमेशा वन एटी के इक्वल होना चाहिए। इनके आप इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं कि जो इंटीरियर एंगल है प्लस एक्सटीरियर एंगल करें, सॉरी एंगल, तो इन दोनों का जो सम है हमेशा वन एटी के इक्वल होना चाहिए। तो क्या हमारा आ रहा है इसका सम, हमारा एक्सटीरियर इंटीरियर एंगल क्या था पेंटागन का वन ज़ीरो फाइव और एक्सटीरियर एंगल था सेवेंटी टू। यस, इसका सम है वन एटी डिग्री। सो आप इस तरह से भी एक्सटीरियर एंगल फाइंड कर सकते हो, सिंपल इस फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है number of diagonals. Number of diagonals क्या आ जाएंगे, five into five minus three divided by two, five into two divided by two. So इसके अंदर नंबर ऑफ डायगोनल्स आएंगे फाइव। सो क्या फाइव डायगोनल्स बनते हैं, one two three four, सही तरह से डालो, four and this is five. Yes, five diagonals बनते हैं इसके, फाइव डायगोनल्स बनते हैं। सो, इस एग्जाम्पल के लिए हमने सारे फॉर्मूलाज को सॉल्व कर लिया। सो नेक्स्ट वाले एग्जाम्पल पे आते हैं कि अगर आपके पास, अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि आपके पास नंबर ऑफ साइड सिक्स है तो आपने उसका सम भी फाइंड करना है, ईच इंटीरियर एंगल भी फाइंड करना है, एक्सटीरियर एंगल भी फाइंड करना है, नंबर ऑफ डायगोनल्स भी फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम सम के लिए फॉर्मूला क्या लगा लेंगे, सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स। उसके लिए फॉर्मूला क्या था, n minus two into one eighty degree. N की जगह हम सिक्स पुट कर लेंगे तो वो क्या आ जाएगा, four into one eighty degree. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सिक्स साइड्स के लिए सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स क्या आ जाएगा, four multiply by one eighty degree, that is seventy two degree. So अब एक इंटीरियर एंगल हमने फाइंड करना है, वो क्या आ जाएगा, सम तो हमारे पास टोटल सबका सम आ गया सेवेंटी टू। तो एक फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो भी आपका सम था यानी n minus two into one eighty degree, जो आपका सम आया उसको डिवाइड कर देंगे n से। तो इसको अप्लाई करने के बाद आया था हमारे पास seventy two degree divided by number of sides कितनी है, सिक्स। या फिर इसको आप सिंपली फॉर्मूले में ही वैल्यू पुट करें। कैसे करेंगे, six minus two into one eighty degree divided by six, four into one eighty degree divided by six, seven twenty divided by six. तो एक इंटीरियर एंगल हमारे पास क्या आ जाएगा, सेवन ट्वेंटी को हम डिवाइड करेंगे सिक्स के साथ, तो एक इंटीरियर एंगल हमारे पास आ गया है वन ट्वेंटी डिग्री। सो ये एक इंटीरियर एंगल हमारे पास क्या आ गया है वन ट्वेंटी डिग्री, यानी कि अब हर एंगल जो है that is one twenty degree, one twenty degree, one twenty degree, one twenty degree, one twenty degree. Next हमने क्या फाइंड करना है, एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल हम दो तरह से फाइंड कर सकते हैं, या तो आप वन एटी में से इंटीरियर एंगल को माइनस करते हैं, वो क्या आ जाएगा, one eighty minus one twenty, वो आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। यानी कि जो इसका एक्सटीरियर एंगल है that is sixty degree. हर तरफ का एक्सटीरियर एंगल सिक्सटी डिग्री, इसका भी एक्सटीरियर एंगल सिक्सटी डिग्री, इसका भी एक्सटीरियर एंगल सिक्सटी डिग्री और इसका भी, सबका एक्सटीरियर एंगल सिक्सटी डिग्री आता है। और दूसरा मेथड क्या है फाइंड करने का, या तो आप ये कर लें या फिर ये कर लें कि आप थ्री सिक्सटी को डिवाइडेड बाय सिक्स कर लें तो वो क्या आएगा, सिक्सटी डिग्री सेम। ठीक है, या तो आप क्या कर सकते हैं क्या कर सकते हैं वन एटी में से आप इंटीरियर एंगल को माइनस कर दें, या फिर आप उसको कर दें three sixty divided by six कर लें, तब भी सिक्सटी डिग्री आ गई। सो हमने इसका एक अब number of diagonals, so number of diagonals कैसे फाइंड करेंगे, नंबर ऑफ डायगोनल्स वो था n into n minus three divided by two. कैसे करेंगे, six into six minus three divided by two आ जाएगा six into three divided by two, eighteen divided by two मतलब नाइन। सो इसके नाइन डायगोनल्स बनेंगे। अगर हम मिलाएं तो क्या एग्जैक्टली नाइन बनते हैं, one two and three four five and six seven eight nine eight और अब ये आ जाएगा नाइन। यस, नाइन बनते हैं। सो, हमने काउंट किए, नाइन डायगोनल्स भी बनते हैं। सो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको मैं थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगी। वन ज़ीरो एट वाला हमने कर लिया, अब हम इसका नंबर कुछ चेंज कर लेते हैं। हम क्या कर लेते हैं, इसका रैंडम सा नंबर रख लेते हैं वन फोर्टी फोर। ठीक है, वन फोर्टी फोर। तो अब हमने इसका फाइंड करनी है नंबर ऑफ, आपने नंबर ऑफ साइड्स फाइंड करनी है अगर एंगल है वन फोर फोर। सो सबसे पहले हम हमारे पास नंबर ऑफ इंटीरियर एंगल, ये हमें गिवन है, इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला लगा लेते हैं। सो इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला क्या होता है, N n minus two divided by, sorry ये नहीं होता, इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला है n minus two into one eighty degree divided by n। और इंटीरियर एंगल हमारे पास क्या है, वन फोर फोर। सो अब क्या आ जाएगा, n one eighty degree one four four degree into n। ये जो यहाँ डिवाइड हो रहा था ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो गया, तो क्या हो जाएगा one eighty n minus two multiply by one eighty क्या हो जाएगा one four four n। One eighty. अब एन वाले इधर ले इस तरफ आ जाएंगे और जो कांस्टेंट नंबर है वो उधर चले जाएंगे। तो वन एटी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे बनेगा थ्री सिक्सटी, और one one eighty minus one eighty minus one forty four करेंगे तो आएगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा thirty six degree n equals to three sixty degree. अब जो थर्टी सिक्स यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके डिवाइड कर लेते हैं, आ जाएगा ten. So number of sides क्या आ गई हैं टेन। ठीक है, अगर आप नंबर ऑफ साइड्स, अगर इसी तरह आपने अब इसका आप सब कुछ फाइंड कर सकते हैं, एक्सटीरियर एंगल भी कर सकते हैं। वो क्या होता है three sixty divided by n, three sixty divided by ten, तो वो क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स। एक्सटीरियर एंगल आ जाएगा थर्टी सिक्स और इंटीरियर एंगल हमें गिवन है, एक्सटीरियर एंगल थर्टी सिक्स आ गया। इसी तरह हम इसका सम भी फाइंड कर सकते हैं, वो क्या आ जाएगा, एन की जगह टेन लगा लेंगे, two into one eighty degree, वो क्या आ जाएगा eight into one eighty degree. So अगर आप एक चीज़ फाइंड कर लेते हैं तो रिमेनिंग सब आप फाइंड कर सकते हैं। One eighty multiply by eight, ये आ जाएगा one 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 four zero degree, इतना इसका सम आ गया। और हम इसके सेम नंबर ऑफ डायगोनल्स भी फाइंड कर सकते हैं।
उसके लिए फॉर्मूला क्या था, n into n minus three divided by two, ten into ten minus three divided by two, ten into seven divided by two, two से कैंसिल हुआ five, so thirty five diagonals बनेंगे इसके। सो हम इसके बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं अगर हमें एक चीज़ पता चल जाए। इसी तरह हम सेम, अगर आपके पास एक्सटीरियर एंगल है वन ट्वेंटी तो आपने इसकी नंबर ऑफ साइड्स फाइंड करनी है। This is not plus, this is equal. तो एक्सटीरियर एंगल का फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं, three sixty divided by n. तो एक्सटीरियर एंगल हमारे पास था twenty four into three sixty divided by n. जो एन यहाँ डिवाइड हो रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसको हम लिख लेंगे इस तरह, इसको थोड़ा सा रेज कर लेते हैं, two twenty four n into three sixty, ठीक है ना। जो यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है उधर जाके डिवाइड हो गया, अब अगेन ट्वेंटी फोर उधर जाके डिवाइड हो जाएगा। तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा, n equals to three sixty divided by four, three sixty divided by twenty four. So हमारे पास नंबर ऑफ साइड्स आ जाएंगी fifteen. This is not degree. So अगर आपके पास, अब आप इसका क्या क्या फाइंड कर सकते हैं, अगर आपके पास नंबर ऑफ साइड्स आ गई हैं फिफ्टीन, अब इसका सम भी फाइंड कर सकते हैं। वो क्या होता है, n minus two into one hundred and eighty degree. वो क्या आ जाएगा, fifteen minus two into one hundred and eighty degree, thirteen multiply by one hundred and eighty degree. तो सम क्या आ जाएगा इसका, thirteen multiply by one eighty degree, तेईस सौ चौबीस, twenty three hundred and forty degree. अब एक इंटीरियर एंगल फाइंड करने के लिए आप क्या करेंगे, आपने जो सम फाइंड किया है उसको नंबर ऑफ साइड से डिवाइड कर देंगे। एक एंगल क्या आ जाएगा one hundred and fifty six degree. अब क्या आ गया, एक्सटीरियर एंगल ऑलरेडी हमें गिवन है, number of diagonals, number of diagonals उसके लिए फॉर्मूला क्या था, n into n minus three divided by two. क्या आ जाएगा, fifteen into fifteen minus three divided by two. तो ये हमारे पास, इसको मैं थोड़ा सा इधर कर देती हूँ, ये आ जाएगा fifteen into twelve divided by two, six. Fifteen into six क्या होता है, fifteen multiply by six. So इसके नंबर ऑफ डायगनल्स आएंगे नाइन्टी, सॉरी ये नाइन ये वो नहीं है, इसके नंबर ऑफ डायगनल्स आ जाएंगे नाइन्टी। सो नाइन्टी डायगनल्स आएंगे इसके, नाइन्टी डायगनल्स आएंगे। Interior angle one fifty six होगा, sum of twenty three hundred and forty, number of sides इतना, एक्सटीरियर एंगल इतना। सो, अगर हमें एक चीज़ गिवन हो हम सारी साइड्स फाइंड कर सकते हैं। और नेक्स्ट पे आ जाए, नेक्स्ट पे आ जाए, नेक्स्ट पे आ जाए, नेक्स्ट पे आ जाए। सो, ये था मेरा polygon से रिलेटेड क्वेश्चन। और इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको आए तो आप इजीली फार्मूलाज को याद किया हो तो आप सॉल्व कर सकते हैं। So must like, share and subscribe my channel. Comment करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। And best of luck for exams. जितने अच्छे कमेंट करेंगे उतने अच्छे आपके नंबर आएंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।